हे ममाज एंड डैडीज, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि बच्चे के दांतों को पहली बार ब्रश कैसे करें और बच्चे के दांतों को ब्रश करना कब शुरू करें। जब तक आपके बेबी के दांत निकलने शुरू ना हो जाएं, तब तक टूथब्रश या टूथपेस्ट यूज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन आपको अपने बच्चे की जीभ, मसूड़े, अंदर के होंठ और अंदर के गालों को रोज़ाना साफ करने की ज़रूरत है। अमेरिकन डेंटल एसोसिएशन बच्चे की जीभ और मसूड़े को रेगुलरली साफ करने की सलाह देती है। अगर आप जानना चाहते हैं कि बच्चे की जीभ और मसूड़ों को कैसे साफ करें तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मेरा एक माइक्रो प्रीमी चैनल इंग्लिश में भी है, प्लीज़ उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस तक पहुंच सकूं। अपने बच्चे की मुंह की सफाई को शुरू से अपने रूटीन का हिस्सा बनाने से ये इंश्योर करने में मदद मिलेगी कि जब तक आपके बच्चे का पहला दांत आता है तब तक आप और आपका बच्चा दोनों पहले से ही ओरल हाइजीन के आदी हो चुके हैं। ममाज एंड डैडीज, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं आपके बच्चे की हेल्थ, डेवलपमेंट एंड केयर से रिलेटेड वीडियोस लेकर आती रहती हूँ। जब आप अपने बच्चे के दांतों को ब्रश करना शुरू करेंगे तब आप उसे अपनी गोद में बिठाएं। बहुत अच्छा होगा अगर आप मिरर के सामने बैठ पाएं, क्योंकि तब आप और आपका बच्चा दोनों देख सकते हैं कि आप क्या कर रहे हैं। सिलिकॉन फिंगर ब्रश से दांतों के चारों ओर सर्कुलर मोशन में ब्रश करें और पूरे मसूड़ों पर धीरे-धीरे ब्रश करें, मगर ये ब्रश बहुत ज़्यादा भी ना करें क्योंकि मसूड़े टेंडर होते हैं, उनके आसपास और नए दांत आ रहे हैं, बच्चे को दर्द हो सकता है, बच्चे को डिस्कम्फर्ट हो सकता है और बच्चा ब्रश करने से चिढ़ सकता है। और अगर आप इस ब्रश में टूथपेस्ट का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बैक्टीरियाज को दूर रखने के लिए दिन में दो बार, हर सुबह और रात को सोने से पहले ब्रश करना ज़रूरी है। बच्चे को कुल्ला करवाने की कोई ज़रूरत नहीं है। ब्रश करते वक्त आप गाने गाइए, brushing को फन एक्टिविटी बनाइए, क्योंकि आप सिर्फ बच्चे को ब्रश नहीं करवा रहे, आप ओरल हाइजीन को ज़िंदगी भर के लिए आदत बना रहे हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपसे बहुत जल्द दोबारा मुलाकात होगी एक बहुत ही यूज़फुल वीडियो के साथ। ढेर सारा प्यार सारे पेरेंट्स और उनके बेबीज़ को।